अब लिखिए relationBetweenAngularMomentumAndTorque। मोमेंट एक छोटा सा बच्चा है एट्थ नाइन्थ का, आपसे पूछा भैया torque क्या होता है, आप मोमेंट तो और टफ हो जाएगा उसके लिए, तो आप क्या कहोगे? जो फोर्स <clears throat> नहीं, वो तो एक अलग चीज है, जो फोर्स किसी बॉडी में rotation का इफेक्ट क्रिएट कर दे उसी फोर्स को torque कहते हैं, और जो फोर्स बॉडी पर लगा के उसके लीनियर डिस्प्लेस कर दे उसको फोर्स कहते हैं। दोनों बातें समझ में आ गई। जब मुझे मुझसे फोर्स की बात करेंगे तो मैं समझूँगा लीनियर फोर्स की बात कर रहे हैं, और जब मुझसे torque की बात करेंगे तो मैं समझूँगा एंगुलर फोर्स की बात कर रहे हैं, यानी कि torque की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो जब आपका फोर्स होता है तो rate of change of linear momentum होता है, जब torque होगा तो rate of change of angular momentum होगा। कॉन्सेप्ट तो वही चलेगा आपका। तो कुल मिलाकर के यही प्रूफ करना है आपको। देखिए आप जानते हैं आपको delta J upon delta T चाहिए। वी नो दैट, हम एक चीज जानते हैं कि, अ, tau is equal to J is equal to I omega. यहां पर ओमेगा क्या चीज है, कांस्टेंट है, लेकिन चेंज हो सकता है ना अगर आप चेंज कर ही रहे हो। अगर जे चेंज करोगे तो ओमेगा चेंज होगा नहीं होगा। भाई आप कह रहे हो जे, जे क्या चीज है, angular momentum, और एंगुलर चीज चेंज कर रहे हो ना आप, उसकी वेलोसिटी कम ज्यादा कर रहे हो। तो अगर निक-, देखें हम rate of change of, rate of change of angular momentum, तो ये हो जाएगा delta J upon delta T. देखो डेल्टा और डी सेम होता है, जब बहुत स्मॉल चेंज होता है उसको डी लिखते हैं, तो आप डी लिख दीजिए यहां पर, D J upon D T is equal to I तो कांस्टेंट होगा, ये होगा D omega upon D T. इसको पढ़ा है आपने, ये क्या हो, क्या लिखा हुआ है, रेट ऑफ चेंज, यानी ये आपका आई अल्फा लिखा हुआ है। इसको पढ़ा है आपने, क्या लिखा हुआ है, अभी प्रूफ किया, इसके पहले वाला देखिए जरा क्या प्रूफ किया हमने। तो यही हो गया torque, dj by D T is equal to tau. तो अगर हम बात करें कि किस बला का नाम है, तो आप कहेंगे कि torque is equal to rate of change of angular momentum. वही आपका कॉन्सेप्ट जो Newton second law of motion है लगभग वही है। वहां लीनियर बॉडी चल रही थी तो लीनियर मोमेंटम था, यहां एंगुलर बॉडी चल रही है तो angular momentum. तो डेफिनेशन चाहे तो लिख लीजिएगा, नोट कर लिया।
यहां लिखेंगे as alpha is equal to d omega by d t, ये लिखना पड़ेगा कि अल्फा कैसे आपने लिख दिया। तो आप डेफिनेशन लीजिएगा 10 इस प्रकार से, the rate torque is equal to the rate of change of angular momentum, the torque is equal to the rate of change of angular momentum, rate of change of angular momentum, noted down. अब लिखिए lawOfConservationOfAngularMomentum, law of conservation of, हाँ ठीक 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 लिख लीजिए। ये डीजे है, जे थोड़ा सा ज़्यादा मोटा बन गया था। चैप्टर पकड़ में आया सभी को? हाँ थोड़ा टेक्निकल है, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा इसको, टफ नहीं है, ध्यान रखिएगा। जब लिख लिया बता दीजिएगा। अर्णव साहब समझ में आ रहा है? थक तो नहीं गए आप? कह रहे हैं कमेंट कर रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, कमेंट नहीं कर रहा हूँ, मैं ऐसे ही पूछ रहा हूँ। अब लिखिए lawOfConservationOfAngularMomentum, lawOfConservationOfAngularMomentum। आपने lawOfConservationOfMomentum पढ़ा है, मोमेंटम लीनियर की मैं बात कर रहा हूं। Newton second law of motion के आसपास कुछ पढ़ाया गया था, क्या था? अब बोले पुरानी बातें बहुत पूछा करते हैं ये, अब कल की बात तो याद नहीं है, ये कहाँ से याद हो जाएगा? याद है, कहा गया था if no external force is acting on a body then its linear momentum, momentum remains conserved, याद है ना? एक्सटर्नल फोर्स का मतलब क्या होता है? देखो ध्यान से, अगर दो बॉडी आके टकराई आपस में तो ये दोनों फोर्स जो लगाते हैं दोनों एक दूसरे को सॉरी बोलेंगे, सॉरी गलती हो गई मैं देख नहीं पाया। तो ये फोर्स जो टकराने वाले थे कौन से फोर्स हैं?
ये इंटरनल फोर्सेस हैं, ये आपस में सॉरी बोल के बैलेंस हो जाते हैं। अब आप दो लोग दौड़ रहे हैं और हम बीच में, हमने लात बीच में लगा दी, खड़बड़ा के आप गिर गए, या हमने हल्का सा ऐसे धक्का मार दिया एक को, ये कौन सा फोर्स है? ये एक्सटर्नल फोर्स है। यानी बॉडी का आपस में इंपैक्ट हुआ तो ये जो दो फोर्सेस ट्रांसफर कर रहे हैं, ये फोर्सेस कौन से फोर्सेस होते हैं? ये इंटरनल फोर्सेस होते हैं और ये एक दूसरे को बैलेंस कर देते हैं सॉरी बोल करके। लेकिन जो बाहर से एक्सटर्नल फोर्स होता है कि किसी ने धक्का मार दिया या कोई टेबल है मान लिया, टेबल पे दो बॉल टकरा रहे हैं और आपने टेबल को हिला दिया, तो आपने हिला करके जो फोर्स लगाया वो एक्सटर्नल है। तो एक्सटर्नल और इंटरनल बात समझ में आई? तो इन्होंने कहा अगर कोई बॉडी किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर रही है और कोई एक्सटर्नल torque एक्ट नहीं कर रहा है, फोर्स अब torque में कन्वर्ट हो गया, तो उसका angular momentum कंजर्व रहता है। तो लिखिएगा, if no external torque, if no external torque is acting on a rotating body, जब मैं torque की बात करूंगा तो मतलब ही हुआ वो बॉडी रोटेट कर रही होगी। Acting on a rotating body, then its angular momentum remains conserved. Conserve बोले ना, चेंज नहीं होता है। Then its angular momentum remains conserved. अब मैं इसको प्रूफ करने जा रहा हूं, देखो ध्यान से। प्रूफ हम जानते हैं, हमने एक फॉर्मूला अभी थोड़ी देर पहले प्रूफ किया है। We know that tau is equal to dJ upon dt. अगर मैं कहूं कि इफ टाउ इज जीरो, मतलब मैं क्या बोल रहा हूं? मैं बोल रहा हूं dJ upon dt is equal to zero, यानी मैं बोल रहा हूं dJ is equal to zero. और डीजे का मतलब क्या होता है? वो डीजे नहीं है, वही वाला जो पार्टी वाला है, डेल्टा जे है। और डेल्टा जे जीरो क्या शो करता है? डेल्टा जे जीरो क्या शो करता है कि जे, एक मिनट भाई थोड़ा सबको सुन लेने दिया करिए फिर बात करते हैं। डेल्टा का मतलब चेंज होता है और कोई चीज का चेंज जीरो है इसका मतलब वो चेंज नहीं हो रही है, ठीक है। तो जे इज कांस्टेंट। हाँ आप बताइए। तो तुम्हारी बात तो मैं रिपीट कर रहा था, तुम्हारी बात मैं रिपीट कर रहा हूँ, वेरी गुड। कम से कम रेस्पॉन्स तो आप देते हैं, नहीं बहुत लोग देते हैं रेस्पॉन्स, ऐसा नहीं है सब लोग नाराज हो जाएंगे कि बोलते हम भी और हमको बताते हैं आप रिस्पॉन्स नहीं देते हो। तो जे कांस्टेंट हो गया, समझ में आई बात। अब जरा इसको समझने की कोशिश करिएगा, जरा सावधान, पहले लिखिए फिर हम बात करते हैं।
देखो, हमने कहा J बराबर आई ओमेगा। समझ एक प्रैक्टिकल कुछ एग्जांपल्स बुक में लिखे हुए हैं। मतलब हम, मैंने कहा कोई एक्सटर्नल फोर्स एक्ट नहीं कर रहा है तो आई और ओमेगा का मल्टीप्लाई कांस्टेंट होता है, यानी अगर आई चेंज करोगे तो ओमेगा चेंज होगा। अच्छा, आपने देखा होगा जो स्विमर्स होते हैं वो जब ज, भाई स्विम करते हैं किसी हाइट से, वो फांदते हैं उसमें आकर के, तो क्या करते हैं वो पहले वहाँ से जब जंप करते हैं तो अपने आप को एकदम से कूदते हैं और अपने आप को रोटेट करते हैं और बॉडी को ऐसे सिकोड़ लेते हैं। या देखा है आपने? तो बॉडी को ऐसे फैलाए रखना, मतलब आर ज्यादा हो जाएगा आपका तो आई ज्यादा हो जाएगा तो ओमेगा कम हो जाएगा। तो बॉडी को सिकोड़ते इसलिए हैं कि आई कम कर दें ओमेगा बढ़ जाएगा। समझ में आई बात? आपने जिम्नास्टिक देखा होगा, वो ज्यादा चाइनीज वो देखते हैं, वो ऐसे ऐसे लोग नाचते हैं और एकदम से ऐसे हो जाएंगे और बड़ी तेज से रोटेशन करते हैं। वो क्या कहते हैं उस डांस को हम नहीं जानते, वो ऐसे ऐसे कुछ होता है, घूम घूम, जिम्नास्टिक भी कहते हैं शायद, जिम्नास्ट भी कहते हैं। वो ऐसे रोटेट करते हैं एक पैर पे और एकदम से ऐसे सिकोड़ते हैं बॉडी को, ओमेगा बढ़ जाता है उसका। तो आई कम करने से ओमेगा बढ़ जाता है। तीसरा एग्जाम्पल, आप एक पेन ले लीजिए, एक, एक पेन न कहिए, एक ट्यूब ले लीजिए और इसमें ऐसे धागा डालिए, इसमें धा-, धागा यहाँ से निकालिए और उसमें एक पार्टिकल बांध दीजिए, उसको घुमाइए और धीरे धीरे धागे को कम करिए। तो धागे को अगर छोटा करोगे तो धागे का आर कम होता जाएगा, इसे रोटेशन हो रहा है इसका आर कम होता जाएगा, यानी आई कम होता जाएगा तो उसका रोटेशन बढ़ता जाएगा। आई कम होने से ओमेगा बढ़ता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल आते हैं, I one omega one is equal to I two omega two if no external torque is acting on a body. समझ में आई बात? तो कुछ एग्जाम्पल्स है, उन्हें देख लीजिएगा। अब लिखिए रोटेशनल kinetic energy या kinetic energy of rotation, kinetic energy of rotation, kinetic energy of rotation, kinetic energy of rotation, यानी कोई बॉडी जब एक्सिस के चारों ओर रोटेट करती है किसी, तो उसके अंदर जो एनर्जी होती है उसी को हम कहते हैं kinetic energy of rotation. अब जरा समझिए हम प्रूफ करने क्या जा रहे हैं। देखो अब मैं लैंग्वेज इसमें कतई नहीं लिखाऊंगा, समझ लीजिएगा। kinetic energy का सिंपल फार्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर। यहां कोई एंगुलर चीज दिख रही है आपको? नहीं दिख रही ना, तो v is equal to R omega, यहां पर आपको एंगुलर चीज दिख गई। तो आप पहला वाला जो प्रूफ किया था वहां से पकड़िएगा इसको। हम कहेंगे सपोज एक पार्टिकल है जिसका मास एम, सॉरी, जो एक बॉडी है, पार्टिकल नहीं, एक बॉडी है जो किसी एक्सिस के चारों ओर ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रही है, बॉडी रोटेट कर रही है। बॉडी बोले तो जितने पार्टिकल्स होंगे वही रोटेट करेंगे। उसका एक पार्टिकल जिसका मास एम वन है और उसकी जो डिस्टेंस है वो आर वन है, तो हम मानेंगे द लीनियर वेलोसिटी, ये हम बता रहे हैं kinetic energy of rotation की बात कर रहे हैं।
तो अगर मान लें let m one be the mass of a particle, particle बोल दिया हमने, which is at distance r one from the axis, तो its linear velocity, the linear velocity of particle, linear velocity of the particle, मैं अब पार्टिकल बोल रहा हूं, बॉडी नहीं बोल रहा हूं, तो v one is equal to r one omega, the kinetic energy of particle k one is equal to half m one v one square, यानी half m one r one square omega square, ये के वन हो गया। अब क्या करेंगे, suppose other particles are there, their masses are m two, m three and so on, their distances are r two, r three and so on, तो उनका के टू के थ्री निकाल लेंगे। समझ में आ रही बात हम जो बता रहे हैं? तो जब मैं उस पार्टिकल का के टू निकालूंगा तो क्या आएगा, half m two r two square omega square. जब मैं के थ्री निकालूंगा तो आएगा half m three r three square omega square and so on. इसी प्रकार से अन्य पार्टिकल का निकालेंगे। नोट करिए थोड़ा सा, ये लैंग्वेज अपने आप लिखेंगे, लैंग्वेज नहीं लिखी हमने, पहले वाले से पकड़ लीजिएगा लैंग्वेज, थोड़ा नोट करिए फिर हम बात करते हैं। <clears throat> बहुत लंबी चैप्टर है, बहुत ज़्यादा इसमें है अभी, अब तो <clears throat> हमने उसमें सेंटर ऑफ मास तो अभी बताया भी नहीं है, पर यही हम बता रहे हैं। नहीं, आगे नहीं रब करेंगे। तो जब निकालेंगे काइनेटिक एनर्जी ऑफ बॉडी, अब बॉडी बोले तो हम पूरी बॉडी के बारे में बात कर रहे हैं, तो K is equal to K one plus K two plus so on, यानी half m one r one square omega square plus half m two r two square omega square plus so on. Derivation पकड़ में आ रहा है कि कैसे इसको फंदा डालना है, कहां से आएगा ये सभी को।
आए कौन? कहाँ है सर? वो बाहर है।
तो इसमें हाफ कॉमन ले लेंगे तो आएगा M one R one square plus M two R two square plus one और ओमेगा स्क्वायर, इसको आप पहचानते होंगे सिग्मा एम आर स्क्वायर, तो आएगा half into sigma M R square omega square, ये हो जाएगा आई ओमेगा स्क्वायर। आप देखो आई किसका रिश्तेदार हो गया, kinetic energy का। तो अगर मैं यहां से आई की वैल्यू निकालूं तो आएगा टू के अपान ओमेगा स्क्वायर। अगर ओमेगा को वन मान लेता हूं तो आई की वैल्यू टू के हो जाएगी। क्या इसका डेफिनेशन दे सकते हैं आप ना कि moment of inertia is the twice of the kinetic energy of rotation of a body rotating with linear angular velocity. समझ में आई बात? सॉरी, यूनिट एंगुलर वेलोसिटी। समझ में आ गई बात? डेफिनेशन अपने आप लिखेंगे। अर्णव बात समझ में आ रही है? ओके।
दस।
हो गया। अब एक बढ़िया सी बात सुनिए। आप साइकिल से चलते होंगे, जो लोग उनसी उनकी बात मैं कर रहा हूं। आप साइकिल में बैठ जाइए, पीछे वाला स्टैंड होता है ना, साइकिल में दो स्टैंड होता है ना, एक बगल वाला एक पीछे वाला होता है, और पीछे वाला स्टैंड लगा दीजिएगा और गद्दी पे बैठ जाइएगा और आप हंड्रेड प्लस एकेडमी पहुंचना शुरू कर दीजिएगा। कितने घंटे में पहुंच जाओगे? <laughs> क्यों, पहिया तो चलेगा यार, नहीं चलेगा?
तो आप कहेंगे उस पहिए में केवल कौन सी वेलोसिटी है? kinetic energy of rotation है, यानी उसके पास केवल हाफ आई ओमेगा स्क्वायर है। सही मैं कह रहा हूं? चलिए आपने पहिया उतार दिया साइकिल को और उसमें ताला बंद कर दिया और चल दिए चलाना साइकिल को, हंड्रेड प्लस एकेडमी की तरफ चल रहे हैं, इंस्टीट्यूट की तरफ। पहिया घूमेगा, चल तो रहा है ना, आप खिसका रहे हो उसको, तो आप क्या कहेंगे कि पहिए के पास केवल काइनेटिक एनर्जी ऑफ या लीनियर kinetic energy है, यानी उसके पास केवल हाफ एम वी स्क्वायर है, कह सकते हैं आप। अब आप साइकिल का पहिया का ताला भी खोल दीजिए और आराम से स्टैंड से उतार के साइकिल चलना शुरू करिए, तो पहिया घूमेगा भी और आगे भी बढ़ेगा। ऐसे पहिए के पास दोनों प्रकार की एनर्जीज होती हैं। If body is rotating as well as moving in the straight line in the forward direction in any one direction, तो we can say it is having both type of energy, kinetic energy of rotation and linear kinetic energy. दोनों को प्लस करना पड़ेगा। समझ में आई बात? <clears throat> अब रोटेशनल मोशन के कुछ इक्वेशंस होते हैं, तो आपको डिराइव नहीं करना है, डेरिवेशन नहीं आते लगभग, लेकिन उनकी जानकारी होना चाहिए। तो लिखिए इक्वेशंस ऑफ rotation मोशन, रोट नोट कर लिया ना इसको, ये डेफिनेशन लिख ली ना आपने। Moment of inertia is twice of the kinetic energy of rotation of a body rotating with unit angular velocity. आपके जो डेरिवेशंस कराए हैं इनको समझ में आई आपको कोई बात? अपने आप कर सकते हैं ना इनको डिराइव। अच्छा, equations of rotational motion, rotational motion देखो जो लीनियर में नाम होते हैं वही रोटेशन में होते हैं, वहां लीनियर लगता है वहां रोटेशन लगता है, केवल नाम चेंज हो जाएंगे। तो हम इक्वेशन लिखे दे रहे हैं, उनके इंडिकेशन समझ लीजिएगा। यहां पर मैं हैं इक्वेशंस ऑफ रोटेशनल मोशन, हाँ बोलिए, वेरी गुड। अब जरा इनके इंडिकेशन समझिएगा। फाइनल वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट और एक्सेलरेशन। देखो इनिशियल वेलोसिटी में लीनियर में लिखते हैं u और एंगुलर में लिखते हैं ओमेगा नॉट। फाइनल वेलोसिटी में इसमें लिखते हैं v और इसमें लिखते हैं ओमेगा। डिस्प्लेसमेंट को यहां लिखते हैं s, यहां लिखते हैं थीटा। एक्सेलरेशन को इसमें लिखते हैं a, इसमें लिखते हैं अल्फा। टाइम भी होता है क्या ऐसा? क्यों एक बार ऐसे टाइम देखेंगे, एक बार ऐसे स्टाइल से ऐसे टाइम देखें, नहीं चलेगा। नहीं, मैंने मैंने एक टाइम सीधे देखे, एक बार रजनीकांत, रजनीकांत स्टाइल में ऐसे देखने, वो ऐसे ऐसे करते थे, टाइम नहीं होता। खैर मैं फर्स्ट इक्वेशन की बात करता हूं। फर्स्ट इक्वेशन लीनियर में होता है v is equal to u plus A T, तो यहां पर हो जाएगा omega is equal to omega naught plus alpha t. यहां पर जो सेकेंड इक्वेशन होता है वो पढ़ा है आपने s is equal to U T plus half A T square. यहां हो जाएगा theta is equal to omega naught t plus half alpha t square. और थर्ड इक्वेशन जो होगा वो होगा v square is equal to U square plus two A S. यहाँ हो जाएगा omega square is equal to omega naught square plus two alpha theta. इन्हें आप याद कर लें और थोड़ा मेमोराइज भी कर लें, ये ध्यान रखें। इस चैप्टर को नेक्स्ट क्लास में वाइंड अप करेंगे क्योंकि कुछ फ-, फिनिशिंग करनी है इसकी, कुछ चीज़ें छोटी-छोटी हैं जो बतानी है। अब एक और चीज़ कर लीजिएगा, ये याद भी रखिए, बहुत क्विक आपके टिप पे होना चाहिए, उसके इंडिकेशंस और उसके नेम। अब लिखिए angular momentum in the terms of rectangular component. Angular momentum in the terms of rectangular component, note कर लिया।
सभी लोगों ने नोट कर लिया ना? रब करें। देखो, angular momentum in the terms of rectangular component, नाम से आप वाकिफ होंगे, ये टॉपिक पिछले भी पहले भी बताया जा चुका है कि जब कोई वेक्टर होता है उस वेक्टर को अगर एक्स वाई जेड के टर्म में आप लिखते हैं तो वो कंपोनेंट हो जाते हैं along X axis, along Y axis, along Z axis. ठीक है, तो जैसा कि हमारे पास फार्मूला होता है जे इज इक्वल टू, क्या फार्मूला बताया गया था, R cross P, R cross P. तो मैं करूंगा क्या, इसको लिखूंगा J X I cap plus J Y K cap plus J Z K cap. तो इसलिए J X J Y J Z जो है they are the component of J, because X Y Z आप परपेंडिकुलरली होती है इसलिए इनको रेक्टेंगुलर कंपोनेंट कहा जाता है। और आर को लिखेंगे आप I X plus J Y plus K Z, और क्रॉस पी होगा P X I cap plus P Y J cap plus P Z K cap. Cross product निकाल, हाँ क्या हो गया, जे गलत हो गया क्या कहीं पर? हाँ वो, वो मैंने जानबूझ के लिखा, आप ध्यान से देख रहे नहीं देख रहे नहीं, वो गलती से लिख दिया हमने। हाँ बताइए क्या दिक्कत है, किसको कंफ्यूजन था बोलो भाई। वो मैं देख रहा था कि आप लोग ध्यान से देख रहे हो नहीं देख रहे हो। बोले अच्छा अपना गलती करते हैं तो देख रहा था, और हम अगर गलती करते हैं तो आंखें दिखाते हैं, वो हो जाता है कभी कभी। देखो इसको खोलना आता है ना आपको, इसको एक्सपेंड करके एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट को इक्वेट कर लीजिएगा तो जे एक्स जे वाई और जे जेड जे जेड मिल जाएगा।